मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि भाई अगर हिंदू धर्म में शुचिता और पवित्रता को लेकर एक कॉन्सेप्ट है तो क्या एक मुस्लिम जो कि ढाबा चला रहा है सावन महीने में, पवित्र महीने में और एक पवित्र कांवड़ यात्रा के दौरान, क्या उसकी पवित्रता और शुचिता का ख्याल उस तरीके से रख पाएगा? एक बहुत बड़ा सवाल है। इस्लामिक स्कॉलर हैं हमारे साथ हाजी खान। हाजी खान, क्या आपको नहीं लगता है कि एक बहुत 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 मौजू और बहुत जेन्युइन सवाल है?
देखिए रंजीत कुमार जी, बात यह है कि kanwar yatra की असल व्यवस्था जो है सरकार को हिंदू और मुसलमान नहीं करना चाहिए, बल्कि उनके लिए उनकी जान का, उनकी माल का, उनकी ज़िंदगी का, उनके रास्ते का ये व्यवस्था करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आप ये जो कह रहे थे, मैं दो लोगों का जवाब दूंगा, आपका और विवेक जी का, कि आप ये कह रहे थे कि ये ढाबा जो है वो ढाबा उसका नहीं है भूरा का, आपने सुना नहीं, अपनी डिबेट में नहीं सुना।
हम्म। हम्म।
वो एक पंडित जी का ढाबा है, उन्होंने किराए पे लिया है और जब तक पंडित जी नहीं चाहेंगे भूरा की मजाल नहीं है उस ढाबे का नाम चेंज कर दें। ये आपने अभी रिपोर्ट दिखाई है, उसमें उसने कहा भी है।
हम्म। हम्म।
ये बात आपको ध्यान रखना चाहिए। हमारे एक विवेक जी कह रहे थे पाकी इस्लाम में आधा ईमान है, जो पाक ना रहे, साफ ना रहे, सब स्वच्छ ना रहे, वो ईमान का आधा हिस्सा उसके पास है। रही पंडित जी, आपको मालूम नहीं है कि आपने आज तक अपनी ज़िंदगी में पेशाब करके पेशाब धोया नहीं होगा। आप सब पवित्रता की बात कर रहे हैं, हम मुसलमान बिना पेशाब की छींटें आ जाएंगी, मेरे वाइट कपड़े हैं तो
ये आप देख देखने आए थे क्या मुझे?
एक मिनट, अब नहीं नहीं नहीं
ये आप मुझे
मैं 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 रोज देखता हूँ रोज
हाजी खान, मैंने मैंने स्पष्ट कर दिया, मैंने स्पष्ट कर दिया है कि कि हर धर्म में पवित्रता और शुचिता को लेकर
गंदे नालों पे खड़े होके आप लोग वहां नमाज अदा कर लेते हैं, जूते अपने आगे रख के नमाज अदा कर लेते हैं,
अरे सर, मैं
अलग अलग
वो आपकी
आप जैसे
कॉन्सेप्ट है।
पवित्रता है?
साधुओं
मैं इस पे डिबेट
जूते को अपने
को रोज देखता हूँ,
नहीं कर रहा हूं, मैं इस पे डिबेट नहीं कर रहा हूं कि कौन से धर्म, कौन
सामने आके नमाज अदा करते हैं,
साधुओं को रोज हुए देखता हूँ, टीवी डिबेट में
सा धर्म ज्यादा पवित्र है और कौन सा धर्म प-, अपवित्र है। मैं इस
कहीं भी खड़े होकर
रोज देखता हूँ,
पे बहस नहीं कर रहा हूं और ना मैं यह
नमाज अदा कर लेते हैं, बैठ के
पेशाब करते हुए,
बहस चाहता हूं।
नमाज अदा कर लेते हैं।
पेशाब देख करते हुए रोज देखता हूँ, गलत बयानी, पेशाब करते हुए आप जैसे साधुओं को रोज देखता हूँ, टीवी में रोज देखता हूँ, टीवी बाथरूम में आपके
जहां सड़कों पे डेली रूटीन में लोग थूकते हैं वहीं बैठ के आप नमाज अदा करते हैं, ये आपकी शुद्धता है, ये आपकी पवित्रता है? आप जैसे लोगों के कारण ही इस समय भारतवर्ष का ये हाल है, क्योंकि आप लोग करते हर गलत काम है और उंगली दूसरे
सर आप आ, विवेक जी
एक मिनट, एक
पे उठाते हैं।
अगर थूक के,
कोई शुद्धता नहीं, कोई
मिनट विवेक नहीं,
अरे
पवित्रता नहीं।
विवेक विराट, विवेक
और आप देखने आए
अरे सुनो,
विराट और
थे कि मैं
थूक के करने
हाजी खान,
वॉशरूम जाके,
वाला वो खुद नहीं
हाजी खान, आप लोग दोनों
मैं वॉशरूम
मुजरिम है,
चुप रहिए एक
में
उसकी कमा
मिनट। नहीं नहीं, मैं इस तरह के, इस तरह के बहस को, इस तरह के बहस को बढ़ावा नहीं दे सकता हूं मैं
वो धर्म के
आप आए थे क्या मेरे पास?
कि आपकी वजह से हिंदुस्तान का यह हाल है और उसकी वजह से हिंदुस्तान बर्बाद हो रहा है।
खिलाफ कर रहा है, वो लोगों के साथ गंदगी फैला रहा है, ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
नहीं, और कौन से धर्म में
अपनी शुद्धता पवित्रता की
आप गलत बयानी कर
शुचिता का क्या
बात करें,
रहे हैं, एक तस्वीर को दिखा के
महत्व है, वो सब सबकी अपनी अपनी
भोले भाले जीवों की
आप पूरे मुसलमानों को कह
सोच है उस पर।
हत्या करके उनकी हड्डियां बड़े
देंगे, कैसे कह देंगे आप?
नहीं नहीं, आदिल, आदिल, मैं आदिल हसन के पास जाऊंगा।
मोहब्बत से चूस चूस रहे होते हैं, उनके ऊपर कलमा पढ़ के हलाल कर करके उनको तड़पा के
नहीं, प्लीज प्लीज आप लोग इस तरह की बात नहीं करेंगे
हलाल हराम को भी
मार रहे होते हैं।
यहां।
ये आपकी
नहीं जानते आप,
आदिल हसन,
शुद्धता है, ये
मेडिकल
हाँ, बोलिए।
आप
एतबार
आदिल हसन, मैं, मेरा सवाल इससे ज्यादा मौलिक है। मैं इस, मैं इस सवाल में नहीं पड़ना चाहता हूं कि इस्लाम में और हिंदुइज्म में और बाकी किसी धर्म में कि शुचिता को लेकर, पवित्रता को लेकर क्या कहा गया है, कौन ज्यादा पवित्र है, कौन अपवित्र है, यह सवाल नहीं है। सवाल यह है कि सबकी अलग-अलग मान्यताएं हैं और हमारी मान्यता मैं ये समझता हूं कि भाई अगर हमारी मान्यता, जो हमारी मान्यता को समझते जानते हैं वो उसका ज्यादा बेहतर तरीके से ख्याल रख सकते हैं। अगर ऐसा मैं सोचता हूं तो इसमें कोई बुराई नहीं है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। और एक कंज्यूमर के तौर पे मेरा ये हक बनता है कि मैं किस ढाबे में जा रहा हूं, ये आदमी क्या है, ये आदमी मेरे, मेरी इस भावना का ख्याल रख पाएगा कि नहीं रख पाएगा, ये जानने का मेरा हक है, क्योंकि मैं उसके लिए पैसे देता हूं, इसलिए उसकी पहचान जानने का हक है मेरा।
एक मिनट बस, एक मिनट सर।
ऐसे में कोई पहचान छुपा के अगर कारोबार करता है तो इसको कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है?
रंजीत जी, रंजीत जी, रंजीत जी, रंजीत जी, आज ही होटल ताज पटना में गिरिराज सिंह और बीजेपी के मंत्री ने प्रोग्राम किया।
हाँ।
आप बोलिए कि नाम बदल दे होटल ताज का।
हम्म।
ताज तो ताज, ताज नाम किससे है? ताजमहल से लिया गया है, अब नाम बदलवा दीजिए। और केसी त्यागी जदयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता, उन्होंने क्या कहा कि ये मोदी जी का सबका साथ सबका विश्वास का झूठा हो गया अगर ये ढाबा में नाम दे रहे हैं। नीतीश कुमार से इंप्लीमेंट करवा दीजिए बिहार में भी।
हम्म।
आज नीतीश और नायडू के बैसाखी पे मोदी सरकार चल रही है।
हम्म।
योगी जी को बतलाइए कि कांवड़ तो सिर्फ यूपी में नहीं ना है, पूरे भारत में कांवड़ होता है, तो बिहार में भी इंप्लीमेंट करवाइए।
हम्म।
उत्तर प्रदेश में क्यों सिर्फ करवा रहे हैं, दिल्ली में भी करवाइए।
भाई जहां का सवाल है वहां बात करिए ना आदिल, आदिल हसन, जो सवाल है उस पर आइए ना, उस सवाल पे आप आइए ना, उस सवाल पे तो आप आ नहीं रहे हो।
ये सिर्फ इनकी मानसिकता है कि हिंदू मुसलमान में दूरियां करो। नहीं तो बिहार में केसी त्यागी ने क्या कहा? जदयू के, जदयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने कहा कि ये मुखौटा है, ये गलत है, यात्रा का नाम किसी के प्रति ये, ये जो भावना है ये बांटने वाली है।
हाँ।
खुद राष्ट्रीय प्रवक्ता जदयू के केसी त्यागी ने कहा। हम भी यही बात, ये संविधान को तोड़ने की बात है, यो, yogi adityanath का तुगलकी फरमान है, डिक्टेटोरियल एटीट्यूड है, हम इसको रिजेक्ट करते हैं।
नहीं, एक मिनट, आप कोई, कोई, कोई अपनी आदमी पहचान छुपा रहा है, पहचान छुपाना, क्या पहचान छुपाना धोखाधड़ी नहीं है क्या?
इन्होंने ये बांटना चाह रहे हैं, कोई नहीं छुपा रहा है, कोई नहीं छुपा रहा है, कोई नहीं।
पहचान छुपाना धोखाधड़ी नहीं है क्या आदिल हसन?
हम इस भारत में कोई भी, तो आप एफआईआर कीजिए, आप एफआईआर कीजिए अगर कोई पहचान छुपा रहा
अरे भाई तो एफआईआर, और अगर
रंजीत जी,
है तो आप एफआईआर कीजिए।
एफआईआर नहीं करेंगे हम, एफआईआर नहीं करेंगे तो इसका मतलब कि आप पहचान छुपा रहे हो, ठीक है।
अब सब्जी जो है, केला हिंदू और मुसलमान कब से हो गया?
जब तक एफआईआर नहीं होती है तब तक आप जो कर रहे हो सही है सब।
केला हिंदू मुसलमान कब से हो गया भाई? केला, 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 अरे केला और केला और आम हिंदू मुसलमान कब से हो गया?
मनीष शुक्ला, हाँ मनीष शुक्ला, आप इसका जरा जवाब दीजिए।
वो तो शाकाहारी है, केला आम
कह रहे हैं कि जय भाई जब तक कोई
देखिए रंजीत जी,
तो शाकाहारी है।
एफआईआर नहीं होती है तब तक जितना भी, जितना भी धोखाधड़ी हो रहा है, जितना धोखाधड़ी हो रहा है सब जायज है, सब जायज है।
हाँ चलिए बस हो गया, उसको बोल दीजिए, हम्म, उसको बोलिए फोन करना।
देखिए, देखिए, अरे रंजीत जी, ये कांग्रेस, सपा, ओवैसी, इन लोगों की एक शगल हो गई है कि संविधान विरुद्ध है।
हाँ।
अरे भाई पढ़ लीजिए, 2006 का खाद्य सुरक्षा मानक अधिनियम ये साफ कहता है कि कोई प्रतिष्ठान, दुकान, दुकान, ढाबा होगा, उसे प्रोपराइटरशिप लिखना पड़ेगा, लाइसेंस लिखना पड़ेगा, नाम लिखना पड़ेगा और उसके आधार पर ही इस आदेश को जारी किया गया है।
हम्म।
इसलिए संविधान विरुद्ध है ये मत कहिए। ये शगल में, ये नारेबाजी में तो ठीक लगता है, डिबेट में जहां पकड़े जाएंगे अगले क्षण वहां ये सब बातें मत किया कीजिए।
हम्म।
दूसरा, मुझे रंजीत जी एक बात समझ में नहीं आ रहा है कि इतनी निर्लज्जता से पहचान छुपाने की वकालत चैनलों पर बैठकर हो रही है।
मुझे तो आश्चर्य हो रहा है। अब इनसे पूछिए कि अगर कोई अंतर नहीं होता है हलाल मीट और झटका मीट मीट
हाँ।
अभी अगर इनको परोस दिया जाए तो अभी पूरा धर्म और वो खतरे में आ जाएगा।
हाँ।
देखिए आदिल जी और सब लोग समझ लीजिए कि एक नियम कानून होता है, जब पूजा पाठ होता है, नवरात्र होती है तो अपने घर की भी सफाई हम लोग करते हैं, अलग से मंदिर की सफाई होती है।
हाँ। हाँ। हम्म।
क्या मंदिर अपवित्र होता है? नहीं, उस दिन अलग से व्यवस्थाएं होती हैं, अलग से नियम कानून घर में भी लागू होते हैं। इसलिए यात्रा है, यात्रा के दौरान नियम कानून है और सरकार, राज्य
रंजीत जी
हाँ।
सरकार का
रंजीत
हाज हाजी खान, ये बहुत
दायित्व है कि बहुसंख्यकों के इस
रंजीत जी मैं, मैं
बहुत महत्वपूर्ण सवाल है कि वेज नॉन वेज तो छोड़िए, झटका हलाल पे हंगामा खड़ा हो जाए, झटका हलाल पे हंगामा खड़ा हो जाए और ऐसी ऐसी सेंसिटिविटी के बावजूद हाजी खान आप बात करते हैं कि कोई फर्क नहीं पड़ता।
इस यात्रा को सुचितापूर्ण सुचित। अभी अभी हाजिक खान और आदिल और हैदर अब्बास से पूछ लीजिए।
देखिए मैं इनसे ये पूछ रहा हूँ कि ईद के दिन ईद के दिन ईद के दिन करोड़ों रुपए की मिठाई खरीदी जाती है हिंदुस्तान में और उस मिठाई को बनाने वाले हिंदू होते हैं।
अरे भाई,
क्या कल ये भी कहा जाएगा कि हिंदू और मुसलमान के यहाँ से मिठाई नहीं ली जाएगी? कैसी एक देश में परंपरा चलाना चाहते हैं? अरे भाई ए, एक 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 महीना रमजान में खरीदारी होती है और पूरे रमजान में मुसलमान हिंदू भाइयों से खरीदा फरोख्त करता है।
अरे भाई हाजी खान, ये नहीं कहा गया है कि अमुक दुकान से खरीदना है, अमुक दुकान से नहीं खरीदना है, ये कतई नहीं कहा गया है।
ये ये हिंदू मुसलमान करके देश में अफरा तफरी फैलाना चाहते।
जिसकी स्वेच्छा होगी जहां से मन होगा वहां से खरीदेगा।
अरे भाई तो आप क्यों पाबंदी लगा रहे हैं? नाम की हमें क्या जरूरत है? आप क्यों लगे
अरे भाई ये जाके राहुल गांधी, सोनिया गांधी से पूछो, जिन्होंने अधिनियम पास किया था 2006 में, मनमोहन सिंह की सरकार थी।
पाबंदी आप लगा रहे हो। सोनी सोनिया गांधी राहुल गांधी जवाब देंगी, उन्होंने तो नहीं किया, सत्तर साल में उन्होंने नहीं किया।
जाके हाजिक खान पूछो ना, राहुल गांधी सोनिया गांधी से पूछो इस बात को, ये कानून कैसे पास कर दिया था।
आप हर वो काम कर रहे हैं जिससे घृणा पैदा हो, हिंदू मुसलमानों में विवाद पैदा हो, हिंदू लालों में नफरत पैदा हो, गंगा जमनी तहजीब की कत्ल हो जाए।
जाके कहो माफी मांगे, विभेद पर पैदा करने वाला कानून है। जानकारी लेकर बैठिए हाजिक खान, हाजिक खान जी जानकारी लेकर बैठिए।
अरे सर आपको कुछ नहीं जानकार। आप ये बताइए क्या मुसलमान रमजान में ये देखेगा कि किस दुकान पे हिंदू लिखा है, किस दुकान में मुसलमान लिखा है?
खाद्य सुरक्षा मानक अधिनियम 2006 यूपीए की सरकार में पास हुआ था, पता है कि नहीं? क्या भाई हाजिक जी,
अरे अरे सर मैं ये पूछ रहा हूँ कि
हम्म।
जानकारी लीजिए, जानकारी लीजिए, जाके सोनिया राहुल से कहिए कि आपने विभेदकारी कानून पास किया था।
रमजान के अंदर मुसलमान जो खरीदो फरोख्त करता है, सबसे बड़ी तो हिंदुस्तान में खरीदारी होती है रमजान में, क्या मुसलमान ये देखेगा यहाँ देखिए
आप लगातार बोलते
हाजी हाजी
हर दुकान में?
बोलते जा रहे हैं, सुन नहीं रहे हैं।
खान हाजी खान आप गलत सवाल को आप गलत तरीके से ले रहे हैं।
सुनिएगा तो आप अगली बार से डिबेट में करेक्ट रहिएगा।
सर क्या
हाजी खान, सवाल ये नहीं है कि हिंदू मुसलमान के यहाँ नहीं खरीदेगा, मुसलमान हिंदू के यहाँ नहीं खरीदेगा, सवाल ये नहीं है, ये बिल्कुल नहीं है और इस देश में ऐसा
कल कोई घटना घट गई उसके जिम्मेदार कौन होगी? भारतीय जनता पार्टी।
हाँ, ये किसने कहा है?
होता भी नहीं है और इस देश का सामाजिक ढांचा ऐसा है भी नहीं जो कि इस तरह की चीजों को बढ़ावा देता है।
ये किसने कहा है? किसने कहा है ये
सवाल ये है, सवाल ये है सिर्फ जो अभी अभी जो मनीष शुक्ला ने कहा वो एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि भाई इस देश में मीट कैसे बनेगा, मीट कैसे खाया जाएगा, इसको लेकर के भी झटका और हलाल टाइप का कॉन्सेप्ट है भाई।
सर इन्होंने अरे इन्होंने दिवाली खत्म कर दी, होली मिलन खत्म कर दिया, ईद मिलन खत्म कर दिया, दीपावली मिलन खत्म कर दिया, बकरीद मिलन, इन्होंने दस साल में एक मिलन बताइए हुआ है, इनके द्वारा एक मिलन हुआ हो बताइए। हिंदू मुसलमान एकता के प्रतीक है भारत का, इन्होंने होली,
वैसे वैसे में अगर आप अगर
कॉन्सेप्ट है भाई?
दिवाली, ईद मिलन कभी किया पिछले दस साल में?
और और
बताओ, एक एक बता दो, ये जवाब दे। ये देश देश में सबका साथ सबका विकास सबके साथ।
ये सुनने को तैयार नहीं है। कम से कम एक आध बार डिबेट में सुना कीजिए हाजिक जी, तो अगली बार से डिबेट में गलत नहीं बोलेंगे।
आप बोल रहे हैं गलत, हम नहीं बोले, हम तो नहीं बोले।
जानकारी ले लीजिए। ये कानून 2006 में बना था, खाद्य सुरक्षा मानक अधिनियम 2006, ये यूपीए सरकार ने बनाया था और उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह यादव की सरकार थी।
अरे उसमें एंट्री करानी होगी, हर नागरिक को करानी होगी एंट्री। आप उसकी एंट्री से इससे क्यों मिला? अरे उससे क्यों मिला रहे हैं एंट्री? वो कोई भी बिजनेस करेगा,
ठीक है,
जानकारी आप आप सुन तो लीजिए, बिना जानकारी के केवल शोर मचाएंगे।
जीएसटी में भी देगा, सब जगह देगा, सब जगह देना पड़ेगा। अरे सर शोर।
ठीक है।